हेलो व्यूअर्स, स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel school tuition Guruji में। आज हम बात करेंगे Worksheet 49 की, जो कि 29 अक्टूबर के लिए जारी की गई है। ये क्लास नाइन्थ की Science सब्जेक्ट से रिलेटेड Worksheet है। यहाँ बच्चे अपना नाम लिखेंगे और यहाँ अपने क्लास टीचर का नाम लिखेंगे। हमारा चैप्टर चल रहा है चैप्टर टिश्यू, और इसमें हमने पिछली Worksheet में पढ़ा था कॉम्प्लेक्स परमानेंट टिश्यू का एक पार्ट यानी कि जाइलम को। तो आज हम पढ़ेंगे इसमें फ्लोएम को। आइए जरा देखते हैं कि Worksheet क्या कहती है। Water and mineral salts are absorbed by the roots from the soil and get transported to different parts of the plant by a complex permanent tissue xylem. तो क्या कह रहा है कि वाटर, मिनरल और सॉल्ट, ये सारी चीज़ें एब्जॉर्ब होती हैं रूट में सॉइल से और ट्रांसपोर्ट हो जाती हैं डिफरेंट पार्ट्स में प्लांट्स के, किससे? जाइलम से। आगे कहता है similarly the food which is synthesized in the leaves is translocated to different parts of the plant with the help of another complex permanent tissue phloem. तो क्या कह रहा है, इसी तरीके से जो फूड सिंथेसाइज होता है लीव्स में वो ट्रांसलोकेटेड होता है, यानी कि एक जगह से दूसरी जगह जाता है प्लांट्स में डिफरेंट तरीके से, किसके द्वारा? कॉम्प्लेक्स परमानेंट टिश्यू जो है दूसरा फ्लोएम के द्वारा। The movement of food nutrient from leaves to different parts of plant is known as translocation of food. तो क्या कह रहा है बच्चों ये? ये कह रहा है कि मूवमेंट जो होता है फूड और न्यूट्रिएंट का लीव्स से डिफरेंट पार्ट ऑफ प्लांट्स में, इसी को ट्रांसलोकेशन ऑफ फूड कहते हैं बच्चों। तो चलिए आगे देखते हैं क्या कहता है। तो अब बात करते हैं फ्लोएम की। फ्लोएम में phloem is made up of four different types of cells which are also known as component या element of phloem. These four types of cell are sieve tubes, companion cell, phloem parenchyma, phloem fiber. तो क्या कह रहा है ये कि फ्लोएम जो है चार डिफरेंट टाइप्स के सेल से बना होता है और इन्हें कंपोनेंट या एलिमेंट ऑफ फ्लोएम कहते हैं। इसमें पहला है सीवी ट्यूब्स, कंपेनियन सेल दूसरा, तीसरा फ्लोएम पैरेन्काइमा और चौथा फ्लोएम फाइबर। तो आगे देखते हैं, sieve tubes are tubular cells with perforated walls. Sieve tube क्या है? ट्यूबुलर स्ट्रक्चर है, परफोरेटेड सेल वॉल जिसकी है, यानी कि इसमें ऊपर और थोड़ी सी ब्रांचेस बन गई हैं। फिर आगे, every sieve tube cell is accompanied with companion cell. Companion cells have nucleus and other cell organelles. तो बच्चों एक चीज क्या बता रहा है और ये, ये कह रहा है कि जो भी सीवी ट्यूब होगी वो कंपेनियन सेल से जुड़ी हुई होगी एक तरह से, है ना। और जो कंपेनियन सेल होगा उसमें क्या होगा, न्यूक्लियस होगा, जैसा कि इसमें दिखाया हुआ है यहाँ पे। और नीचे इसका एनलार्ज व्यू भी दिखाया है, ये वाला जो व्यू है, ठीक है बच्चों। आगे except phloem fibres all other components of phloem are living cells. तो जितने भी फ्लोएम फाइबर में के अलावा चीज़ें हैं, यानी कि ये सारे सेल्स हैं, ये लिविंग है मेनली, ठीक है बच्चों। चलिए तो आगे देखते हैं इसके आगे है फंक्शंस। तो फंक्शंस में है phloem transport food from leaves to other parts of the plant which is known as translocation of food. तो ऐसा हमने ऊपर भी पढ़ा था, फ्लोएम का मैंने क्या का है, ट्रांसलोकेशन ऑफ फूड, यानी कि फूड को जो बन रहा है लीव्स में उसे एक जगह से दूसरी जगह पे या पूरे प्लांट के पार्ट्स में पहुंचाने का काम ये करता है। फिर है phloem is unlike xylem in that material can move in both direction in it. तो क्या कह रहा है, फ्लोएम में जाइलम की तरह नहीं बल्कि जो मटेरियल है वो सारे के सारे डायरेक्शन में जाता है। अब देखिए फ्लोएम जाइलम का अगर आपको याद हो तो उसमें सिर्फ ऊपर की साइड में जाता था, यानी रूट से ऑब्जर्व हुआ और ऊपर की साइड में जाएगा। लेकिन यहाँ पे क्या हुआ, लीव्स होती हैं, लीव्स से खाना बना इस तरफ नीचे आ गया, कुछ इधर चला गया, कुछ ऊपर जगह चला गया, तो इस तरह ऊपर नीचे सब जगह जा सकता है, ठीक है बच्चों। चलिए जरा अब आपके क्वेश्चन आंसर देख लेते हैं बच्चों, आपके क्वेश्चन आंसर क्या कहते हैं आपको और क्या बताते हैं। चलिए तो पहला क्वेश्चन है, write the names of component of phloem tissue. Phloem tissue के कंपोनेंट कौन कौन से हैं उनके बारे में आपको बताना है। तो फ्लोएम टिश्यू के कंपोनेंट हैं ये चार, sieve tube, companion cell, phloem parenchyma और फ्लोएम फाइबर, ठीक है बच्चों। ये आपके क्या हैं, ये आपके इसके कंपोनेंट हैं, किसके, फ्लोएम के। चलिए तो अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है differentiate between xylem and phloem tissue. तो बच्चों एक चीज छोटी सी याद करनी शुरू करनी पड़ेगी अब आपको। जाइलम और फ्लोएम के बीच में बात करें तो मेनली इसमें डेड सेल थे और इसमें हमें पढ़ा हमने लिविंग सेल्स है, जैसे कि लिखा भी हुआ है, है ना। उसके बाद इसका काम क्या था, वाटर, मिनरल और साल्ट को ट्रांसपोर्ट करना, और इसका काम क्या है, फूड को ट्रांसपोर्ट करना, ठीक है। अब इसमें ट्रांसपोर्टेशन कैसा होता है, रूट से अदर पार्ट्स में, है ना, और इसमें कहाँ होता है, लीव से अदर पार्ट में, ठीक है।
इसके भी चार पार्ट थे, जिसमें कौन सा था, जाइलम पेरेन्काइमा, फाइबर, ट्रैकेट्स और वेसल। और इसके भी चार पार्ट हैं, यानी कि sieve tube, companion cell, phloem, phloem parenchyma और फ्लोएम फाइबर। ये चार पार्ट हो गए इसके भी, ठीक है। अब एक चीज क्या है और, कि इसमें सिर्फ अपवर्ड मूवमेंट होगा और इसमें क्या होगा, इसमें बोथ डायरेक्शन में मूवमेंट होगा, वो यानी कि ऊपर भी नीचे भी, दोनों साइड में मूवमेंट होगा, ठीक है। तो ये हुआ जाइलम और फ्लोएम का क्या डिफरेंस। चलिए जरा आगे देखते हैं। अब क्वेश्चन नंबर थ्री है, what are the function of phloem tissue. तो फ्लोएम टिश्यू के दो मेन फंक्शंस हैं। पहला है ट्रांसपोर्टेशन, किसका, फूड का, जिसे हम ट्रांसलोकेशन भी कहते हैं, ठीक है। दूसरा है मूवमेंट, मूवमेंट मटेरियल का बोथ डायरेक्शन में। ये दो इसके मेन फंक्शन हैं। फिर है question number four. Question number four क्या कहता है, why translocation of food is necessary in plant. तो ट्रांसलोकेशन ऑफ फूड किस लिए जरूरी है कि हर किसी ऑर्गेनिज्म को मेटाबॉलिक एक्टिविटीज के लिए कुछ एनर्जी की जरूरत होती है, तो वही एनर्जी या उसकी डिमांड या नीड को पूरा करने के लिए फूड का ट्रांसलोकेशन भी बहुत ज़रूरी है। इसी वजह से, इसी वजह से ट्रांसलोकेशन ऑफ फूड नेसेसरी है किसमें, प्लांट्स में, ठीक है बच्चों। चलिए अब आखिरी क्वेश्चन देख लेते हैं आपका। आखिरी क्वेश्चन क्या कहता है, why is phloem tissue a why is phloem tissue a complex permanent tissue. तो अच्छा एक चीज़ समझ लीजिए, अगर आपको याद हो कुछ, तो कॉम्प्लेक्स टिश्यू क्या होते हैं? कॉम्प्लेक्स टिश्यू वो होते हैं जो more than one type of tissue cell से बने होते हैं, ठीक है। और एक से ज़्यादा सेल से जब कोई चीज़ बनती है तो वो टिश्यू कहलाती है, पहली चीज़। लेकिन जो कॉम्प्लेक्स टिश्यू होता है उसमें एक से ज़्यादा तरह के सेल से तो बने होते हैं, लेकिन जब वो काम करते हैं तो एक यूनिट के तौर पे काम करते हैं। तो एक यूनिट के तौर पे काम करने की वजह से ये कहलाता है कॉम्प्लेक्स टिश्यू, ठीक है। अब फ्लोएम किस लिए कॉम्प्लेक्स टिश्यू कहलाता है? फ्लोएम भी इसी तरह का है, वो कई सारे सेल यानी यानी मोर देन वन सेल से बना हुआ है, ठीक है। और उनको एक साथ कोऑर्डिनेट करके वो बना जो है अपना काम होता है उसका, ये एक यूनिट के तौर पे काम करता है, तो वो इसी वजह से कहलाता है क्या, कॉम्प्लेक्स परमानेंट टिश्यू, ठीक है बच्चों। तो ये तो बात हुई आपकी Worksheet की, और आपकी Worksheet भी अब कंप्लीट हो गई और वीडियो भी। आशा करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। Thank you.